NR study e learning platform पर आपका स्वागत है। अगर आप हमें फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो बिल्कुल पेज को फॉलो कर लीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, हम राजस्थान फ्लैगशिप योजना के बारे में पढ़ रहे थे, जो कि आपके अध्यापक भर्ती परीक्षा में महत्वपूर्ण टॉपिक है लेवल वन और लेवल टू के लिए। इस टॉपिक से आपके दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाएँगे। चलिएगा बात करते हैं। देखिएगा, तेरह योजना पढ़ चुके हैं, आज ये चौदहवीं योजना है, पालनहार योजना। तो बिल्कुल हम रिवीजन करेंगे हर एक टॉपिक का अच्छे तरीके से और लास्ट के अंदर पूरा का पूरा रिवीजन करेंगे इसका। चलेगा। उद्देश्य क्या है पालनहार योजना का कि भाई अनाथ बच्चों के पालन पोषण, शिक्षा आदि की व्यवस्था संस्थागत नहीं जाकर समाज के भीतर ही बालक या बालिका के निकटतम रिश्तेदार, परिचित व्यक्ति, वयस्क भाई अथवा बहन को पालक, पालनहार बनाकर उनकी देखभाल एवं पालन पोषण हेतु आर्थिक सहायता दी जाती। देखो ऐसा है कि कोई अनाथ है, बच्चा कोई अनाथ है तो भाई पालन पोषण और शिक्षा के लिए क्या करेंगे कि भाई कोई भाई बहन है या रिश्तेदार है तो उसको वो बच्चा दे देंगे, फिर जितना भी खर्चा आएगा तो हर माह उसको दे दिया जाएगा बच्चे को, है ना, या परिवार वालों को जो उसकी, उसका पालन पोषण कर रहे हैं ना। देखिएगा लाभान्वित वर्ग कौन कौन सा है तो देखिएगा जीरो से अठारह वर्ष के अनाथ बालक बालिका, ठीक है, जो लाभान्वित वर्ग है वो है आपके जीरो से लेकर अठारह वर्ष तक की आयु के बालक बालिका, है ना। चलेगा। संक्षिप्त विवरण की बात करें तो पालनहार योजना वर्ष 2005 में प्रारंभ की गई। कब की गई? पालनहार योजना वर्ष 2005 में प्रारंभ की गई। चलेगा, आगे बात करते हैं योजनाओं के बारे में। विवरण की बात करें, देखो पात, देखो पात्रताधारी जीरो से छः वर्ष आयु वर्ग के बच्चों है तो पंद्रह सौ रुपये प्रति माह। कितने रुपए? पंद्रह सौ रुपये। जीरो से छः वर्ष के लिए पंद्रह सौ रुपये। और पात्रताधारी छः से लेकर अठारह वर्ष आयु वर्ग के बच्चों के लिए पच्चीस सौ रुपये प्रति माह। और वस्त्र है, स्वेटर है, जूते है आदि हेतु दो हज़ार रुपये वार्षिक अतिरिक्त मुक्त देय, यानी एक अलग ही रुपये दिए जाएंगे, ठीक है, एक साल बाद, है ना, प्रत्येक साल में। विधवा पालनहार व नाता पालनहार में देय नहीं है, ध्यान रखना, एक तो विधवा पालनहार और एक नाता पालनहार में देय नहीं है, ये क्या है, इसका प्रावधान है, ठीक है। चलेगा, आगे बात करते हैं अगली योजना के बारे में। बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ये आपके लिए रामबाण साबित होने वाली योजना है। चलेगा, आगे की योजना है कि राजस्थान कृषि पर कृषि पर देखिएगा, राजस्थान कृषि पर संस्करण कृषि व्यवसाय व कृषि निर्यात प्रोत्साहन योजना 2019। चलेगा चलेगा। देखिएगा उद्देश्य क्या है इसका? उद्देश्य है कि राज्य में कृषि विपणन आधारभूत संरचना एवं कृषि प्रसंस्करण को प्रोत्साहित करना। चलेगा, बात करते हैं संक्षिप्त विवरण की। देखिएगा, योजना 12 दिसंबर 2019 को प्रारंभ की गई है ना। राजस्थान कृषि प्रसंस्करण और कृषि व्यवसाय एवं कृषि निर्यात प्रोत्साहन योजना वर्ष 2019 में, है ना, कब? 12 दिसंबर 2019 को प्रारंभ की गई, ये याद रखें। डेट क्या है? 12 दिसंबर 2019 को प्रारंभ की गई। और योजना के अंतर्गत कृषि उद्योगों की स्थापना को प्रोत्साहित करने हेतु निम्न अनुदान किए जाने का प्रावधान है। तो कौन कौन से है? पूंजी निवेश अनुदान। पहला अनुदान कौन सा है? पूंजी का निवेश करना, ठीक है, यानी कृषकों के लिए पूंजी निवेश का 50 प्रतिशत, कितना? 50 प्रतिशत और अधिकतम एक करोड़ रुपए तथा गैर कृषकों को 50, गैर कृषकों को 25 प्रतिशत, अधिकतम 50 लाख का अनुदान, ठीक है। चलेगा, आगे बात करते हैं। देखो, ब्याज अनुदान कृषकों के लिए 6 प्रतिशत ब्याज अनुदान तथा गैर कृषकों के लिए कितना ब्याज है? 5 प्रतिशत ब्याज अनुदान देंगे, ठीक है। चलेगा, आगे बात करते हैं। अब परिवहन सुविधा क्या दी जाएगी या परिवहन अनुदान? तो अन्य कार्य, देखो अन्य राज्यों में कम से कम 300 किलोमीटर कृषि जींस परिवहन करने व अन्य देशों में निर्यात करने पर 10 से 15 लाख अनुदान तथा ऑर्गेनिक उत्पाद के लिए परिवहन अनुदान की सीमा कितनी है? 25 लाख रुपए है। चलेगा, लाभान्वित वर्ग कौन सा है? एक तो कृषक है, कृषक उत्पादक संगठन एवं कृषि उद्योग और विपणन से जुड़े व्यक्ति, समूह, संस्था, प्रतिष्ठान आदि इस योजना का क्या उठा सकते हैं? फायदा उठा सकते हैं, जिसमें कृषक या उनके संगठन, कृषक या संगठन के अलावा अन्य उद्यमी, कृषि या प्रसंस्करण इकाइयाँ, कृषि अवसंरचनात्मक परियोजना, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लोग, महिला और 35 वर्ष से कम आयु के युवा उद्यमियों की शत प्रतिशत भागीदारी इस इकाई में शामिल है, ठीक है। यानी देखो कृषि है, कृषक है, तो कौन कौन इससे लाभ प्राप्त कर सकते हैं? तो देखो कृषि वाला क्षेत्र है, कृषि वाला संगठन है, ठीक है, और फिर अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, या 35 वर्ष से कम आयु वर्ग के युवा उद्यमी है, तो उन सबको लाभ मिल सकता है। चलेगा, अगली योजना है मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना। अगली योजना कौन सी है? मुख्यमंत्री लघु प्रोत्साहन योजना के बारे में बात करते हैं। तो क्या है मुख्यमंत्री लघु प्रोत्साहन योजना? चलेगा, क्या उद्देश्य है इसका? कि उद्यमों की सरल स्थापना एवं रोजगार के नए अवसर उपलब्ध कराते हुए तो क्या हो जाएगा इसका कि भाई मुख्यमंत्री लघु प्रोत्साहन योजना की बात करें तो देखो उद्देश्य क्या है कि ये उद्यमों की सरल स्थापना एवं रोजगार के नए अवसर उपलब्ध कराना, बेरोजगारों के लिए रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना, और जो भी उद्यमी है, जो भी भाई बिजनेस करना चाहते हैं तो छोटा मोटा ब्याज के रूप में पैसा देना, यही है। बिल्कुल, संस्थानों के माध्यम से ब्याज अनुदान ऋण, ब्याज अनुदान युक्त ऋण उपलब्ध कराना। तो ये है भाई मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना। लाभान्वित वर्ग कौन सा है भाई? राज्य के सभी वर्गों के व्यक्ति, इससे क्या होंगे? लाभान्वित होंगे। चलेगा, आगे बात कर लेते हैं संक्षिप्त विवरण के बारे में। तो प्रदेश में नए उद्यमों की स्थापना एवं पूर्व स्थापित उद्यमों के विस्तार, विधिकरण, आधुनिकीकरण हेतु वित्तीय संस्थाओं के माध्यम से 10 करोड़ रुपए तक, कितने रुपए? ध्यान दीजिएगा, एक एक पॉइंट को ध्यान में रखते हुए चले, हम रिवीजन करेंगे, वापस रिवीजन करेंगे तो हमें कंप्लीट याद हो जाएगा, टेंशन ना ले, ठीक है। देखिएगा, बात करते हैं यहाँ पर संक्षिप्त विवरण की। तो प्रदेश में नए उद्यमों की स्थापना करना, ठीक है, नए उद्योग खोलना, ठीक है, और पूर्व स्थापित उद्यमों यानी जो पहले से स्थापित है, जैसे कि किसी ने चाय की दुकान लगा रखी है तो उसको विस्तार देना, उसका आधुनिकीकरण करना, ठीक है, उसके माध्यम से 10 करोड़ रुपए तक के ऋण पर 5 से 8% ब्याज पर उपलब्ध कराया जा सकता है। योजना अंतर्गत व्यक्तिगत आवेदन के साथ साथ संस्थागत आवेदन, स्वयं सहायता समूह, सोसाइटी, भागीदारी फार्म, ठीक, ठीक है, L L P firm company भी क्या है, पात्र है। और योजना महा दिसंबर 2019 से लागू की गई। योजना का पता लगाए, योजना का पता रखना है कि कब शुरू की गई, दिसंबर 2019 से, ठीक है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं। अगली योजना कितनी बड़ी है तो देख लेते हैं। अगली योजना एम एस एम ई अधिनियम सौ प्रमाणीकरण योजना यानी राजस्थान उद्योग मित्र पोर्टल। कौन सी है? एम एस ई, देखिएगा एम एस एम ई अधिनियम। योजना का नाम क्या है? एम एस एम ई अधिनियम सौ प्रमाणीकरण योजना, ठीक है। यह है राजस्थान उद्योग मित्र पोर्टल योजना। इसके बारे में पढ़ेंगे हम अगले वीडियो में, ठीक है, इसके बारे में अगले वीडियो में पढ़ेंगे। बाकी 28 योजनाएं और है तो सब अगली वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो आज हमने किन किन योजना के बारे में बात की तो देख लेते हैं कि वो किससे संबंधित है। देखिएगा, आते ही हमने पहले बात की थी पालनहार योजना। तो पालनहार योजना किस विभाग से संबंधित है? तो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग। तो ये रिवीजन चल रहा है दोस्तों, ठीक है। किस विभाग से संबंधित है पालनहार योजना? यह है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग से संबंधित है। क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है।
फिर हमने पहले बात की थी कि भाई मुख्यमंत्री कन्यादान या हथलेवा योजना भी इससे संबंधित है, ठीक है, राजस्थान सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग। फिर सिलिकोसिस नीति 2019 के बारे में चर्चा की थी। मुख्यमंत्री एकल नारी पेंशन योजना, मुख्यमंत्री वृद्ध जन सम्मान पेंशन योजना, मुख्यमंत्री विशेष योग्यजन सम्मान पेंशन योजना और आज बात की थी पालनहार योजना के बारे में। उसके बाद हमने बात की थी राजस्थान कृषि प्रसंस्करण, कृषि व्यवसाय, कृषि निर्यात प्रोत्साहन योजना 2019, तो ये कृषि विभाग से संबंधित है। फिर हमने बात की मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना, ये आपके सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग विभाग से संबंधित है। चलिए रिवीजन कर लेते हैं कि जिन जिन योजनाओं के बारे में हमने चर्चा की। बाकी कंप्लीट रिवीजन एक बार पूरे जो पूरी योजना है वो आने के बाद करेंगे, कंप्लीट एक वीडियो बड़ा लेकर आएंगे, चलेगा। तो आज हमने बात की थी पालनहार योजना। तो देखिएगा पालनहार योजना में क्या था, यह रही पालनहार योजना जिसके देखो जो कोई अनाथ बालक है तो उसके पालन पोषण के लिए रिश्तेदार या किसी भी पड़ोसी रिश्तेदार वगैरह को बच्चा मतलब बच्चा वो रख सकते हैं और उसके पालन पोषण के लिए गवर्नमेंट उनको क्या देगी, आर्थिक सहायता देगी, ठीक है। और उम्र कितनी होनी चाहिए, देखिएगा जीरो से यानी जन्म से लेकर अठारह वर्ष तक, ठीक है, अनाथ बालक बालिका। और कब शुरू की गई, 2005 में। देखो छः वर्ष के टाबर के लिए पंद्रह सौ रुपये देंगे प्रति माह, ठीक है, और अठारह वर्ष तक, छः से अठारह वर्ष तक के बालकों के लिए पच्चीस रुपये प्रति माह देगी कौन, गवर्नमेंट सरकार। और बाकी एक साल में दो हज़ार रुपये एक साथ और देगी, क्यों कि वस्त्र खरीदना हो, स्वेटर खरीदना हो, जूतों के लिए ना, चलेगा। अगली योजना है राजस्थान कृषि प्रसंस्करण, कृषि व्यवसाय एवं कृषि निर्यात प्रोत्साहन योजना के बारे में हमने बात की थी 2019। तो इसमें यही है कि भाई कृषि को बढ़ावा देने के लिए सहायता दी जाती है, यानी राज्य में कृषि विपणन आधारित संरचना एवं कृषि प्रसंस्करण को प्रोत्साहित करने के लिए, ठीक है। योजना की शुरुआत 12 दिसंबर 2019 को की गई। कब? 12 दिसंबर 2019 को की गई, ठीक है। और कृषि उद्योग की सहायता को प्रोत्साहित करने हेतु निम्न अनुदान किए जाने का प्रावधान है। तो पूंजी निवेश अनुदान, ठीक है, और कितना होना चाहिए पूंजी निवेश अनुदान, यानी 50 प्रतिशत अधिकतम एक करोड़ रुपए, ठीक है। और गैर कृषकों के लिए 25 प्रतिशत अधिकतम 50 लाख रुपए तक का अनुदान गवर्नमेंट द्वारा दिया जाएगा। और ब्याज अनुदान के रूप में कि भाई कृषकों के लिए छः प्रतिशत ब्याज अनुदान है और गैर कृषकों के लिए पाँच प्रतिशत, ठीक है। चलो भाई आगे चलते हैं। परिवहन के लिए, परिवहन के लिए भी दिया जाएगा। अगर 300 किलोमीटर तक इधर उधर मतलब फसल के रूप में आप आवागमन कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए भी दिया जाएगा लगभग 10 से 15 लाख रुपए अनुदान है ना। और ऑर्गेनिक खेती के लिए भी 25 लाख रुपए का प्रावधान है। और भाग कौन कौन ले सकता है या लाभ किस किस को मिल सकता है, तो कृषक है, कृषक संगठन है, कृषि उद्योग है, विपणन से जुड़े संस्थागत प्रतिष्ठान, ठीक है, ये कार्यक्रम वगैरह करने वाले सारे लोग, कृषक या उनके संगठन, ठीक है, ये हो गया। अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, महिला है, वो पैंतीस वर्ष से कम आयु के युवा उद्यमी है, तो इसमें भाग ले सकते हैं। चलेगा, आगे बात की थी हमने मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री लघु प्रोत्साहन योजना के बारे में ना। तो इसमें यही है कि भाई छोटे उद्योगपतियों को बढ़ावा देना, ठीक है। तो उद्यमियों को देखो, उद्यमों की सरल स्थापना, रोजगार के नए अवसर उपलब्ध करना, ठीक है। जो भी रोजगार खोलना चाहता है, जो भी बिजनेस करना चाहता है, तो उनको अनुदान देती है गवर्नमेंट, है ना। राज्य के सभी वर्ग हैं। और विवरण की बात करें तो हमने की थी लगभग आपके 10 करोड़ रुपए तक दे सकते हैं, उसके अंदर भी आपसे 5 से 8 प्रतिशत ब्याज अनुदान के रूप में, ठीक है। और योजना योजना अंतर्गत व्यक्तिगत आवेदन के साथ साथ संस्थागत आवेदन, स्वयं सहायता समूह, सोसाइटी भागीदारी farm, L F E farm company, ये सभी पात्र होंगे, ठीक है। और कब शुरू की गई? दिसंबर 2019 में। तो दोस्तों ये थी आज की तीन योजनाएं, आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगली योजनाएं हम अगले वीडियो में लेकर आएंगे, तब तक के लिए बने रहे और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।